हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल UNIQUE CAR NEWS में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले नेक्स्ट जनरेशन अल्टो के बारे में, जो कि अभी बहुत ही हॉट सेलिंग प्रोडक्ट है और इसका जल्दी भारतीय मार्केट में नेक्स्ट जनरेशन देखने को मिल जाएगा। क्या कुछ नया आने वाला है नई अल्टो में, आइए उसके बारे में बात करते तो फ्रेंड, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल का आइकन बटन भी दबाना ना भूले ताकि हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो फ्रेंड, बात करें प्राइजेज की तो तीन से छः लाख रुपए तक आपको इस गाड़ी के लिए पे करने पड़ेगी, क्योंकि इस बार पूरी गाड़ी चेंज होने वाले टॉप एंड आपको पूरा का पूरा वैगनार से कंपेयर कर सकते हैं सेफ्टी के लिहाज से या फिर डायमेंशन के लिहाज से। गाड़ी के बात करें डायमेंशन की तो लेंथ आपको 3.5 मीटर देखने को मिल जाएगी, वही विड्थ आपको 1.6 मीटर, हाइट 1.5 मीटर आपको गाड़ी की मिलेगी। वही 2420 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा, जिसमें गाड़ी अंदर से बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल और बाहर से पतली लुक में साथ आने वाली है। वही अगर हम बात करें गाड़ी के इंटीरियर में तो बहुत ही बढ़िया इस गाड़ी का इंटीरियर मिलने वाला है। सॉफ्ट एट डैशबोर्ड आपको मिलेगा, मल्टी स्टीयरिंग आपको मिल जाएगी, जिसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। Steering mounted control, voice control जैसे फंक्शन आपको मिल जाएंगे। वही इसका बड़ा आपको 8 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि 4 स्पीकर और 2 ट्विटर के साथ आएगा। कैमरे में आपको देखने को मिलेगी। इसमें पहले एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले जैसी फंक्शन देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ में अगर हम बात करें एडिशनल फीचर्स की तो आपको इस बार ऑटो एसी का फंक्शन भी देखने को मिल जाएगा। रियर वॉशर, वाइपर, डिफॉगर जैसे फंक्शन गाड़ी में अभी तक मिसिंग थे, वो भी आपको मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर लुक्स के बारे में तो राउंड शेप डीआरएल आपको मिलेंगे, प्रोजेक्टर नहीं मिलेंगे, नॉर्मल एलईडी लाइट्स आपको देखने को मिलेंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। टॉप एंड्स में आपको एलईडी मिलेंगी और जो बेस मॉडल है वहाँ पर आपको नॉर्मल सा हाइलोजन अभी तक मिलता आ रहा है, वही देखने को मिलेगा। वही अगर हम बात करें अलॉय व्हील्स के तो गाड़ी में आर फोर्टीन के अलॉय व्हील्स आपको देखने को मिलेंगे। वही बेस वेरिएंट में आपको आर थर्टीन के देखने को मिल जाएंगे। सेफ्टी की अगर हम बात करें तो सेफ्टी के लिहाज से गाड़ी को देखें तो अभी तक गाड़ी सेफ नहीं कर सकते हैं, लेकिन आने वाले जो नेक्स्ट जनरेशन है वो हाईटेक प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है और साथ ही साथ आपको इसमें 6 एयरबैग देखने को मिल जाएंगे, जिसमें A B S, A B D, brake assistant जैसे फंक्शन आपको मिलेंगे। इसके साथ ही साथ में आपको ए एम टी वर्जन में आपको टॉप एंड्स में हिल असिस्टेंट और हिल होल्ड जैसे फीचर्स देखने को मिलेगी। बाकी आपको रियर सेंसर, कैमरा, ये सारी चीज़ें तो बेस प्रोवाइडर कराई जाएगी, जिसमें गाड़ी की सेफ्टी और भी इंक्रीज हो जाएगी। बात करें इंजन ऑप्शन की तो इंजन में आपको गाड़ी देखने को मिलेगी तो वन लीटर का इंजन देखने को मिलेगा, जो कि पहले के टेन में आपको देखने को मिलते थे, वो वाला इंजन आपको देखने को मिलेगा, जो कि तकरीबन सिक्सटी सेवन बी की पावर देगा। वही आपको यही इंजन ऑप्शन देखने को मिलेगा सीएनजी में और हाइब्रिड का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। गाड़ी में माइलेज की अगर ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, बात करें सीएनजी की तो सीएनजी में आपको यही ऑप्शन मिलेगा, लेकिन उसका पावर 60 बीएचपी का रहेगी और माइलेज की अगर हम बात करें तो 30 टू 35 किलोमीटर माइलेज रहने वाली है। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। I hope video आपको पसंद आया हो तो फ्रेंड चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। हम जल्द मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए safe drive and have a nice day. Thank you friend for watching.